सो, अभी मैं प्रोजेक्ट के बाहर खड़ा हूँ। प्रोजेक्ट का नाम है ग्रैंड थर्टी सेवन। लोकेशन को थोड़ा सा ब्रीफ करना चाहूँगा, थोड़ा सा लोकेशन दिखाऊँ। मेन रोड का प्रोजेक्ट है, साठ मीटर का रोड जा रहा है, ये मेन आ जाता है रोड। और अभी कंस्ट्रक्शन चल रही है, रोड वगैरह बन रही है, क्लब हाउस वगैरह बनना बाकी है, स्विमिंग पूल वगैरह बनना बाकी है। तो with in two three months के अंदर अंदर आपको पोजीशन मिल जाएगी। दो दो से तीन महीने बाद आपको पोजीशन चाहिए तो आप ले सकते हो। अच्छा प्रोजेक्ट है, मेन रोड का प्रोजेक्ट है। ऑलमोस्ट अगर लोकेशन की बात करूँ तो लोग ऑलमोस्ट सारे रह रहे हैं आसपास। ये नहीं कि कनेक्टिविटी ना हो, कनेक्टिविटी यहाँ पे ई रिक्शा हो गया, व्हीकल्स हो गया, बस हो गए, कैसे भी आप कहीं जाना चाहते हो तो इजीली निकल सकते हो। डेवलप सेक्टर है, यहाँ देख सकते हो ऑलरेडी बिल्डिंगों में लोग यहाँ रह रहे हैं। इस तरफ इस तरफ भी रह रहे हैं, इस तरफ कॉमर्शियल भी आ जाता है कुछ। तो चलते हैं ऊपर, आपको सैंपल फ्लैट दिखाते हैं और जो बाकी सारी चीज़ें हैं वो आपको साथ साथ में बताते हैं। अभी जब तक हो सकता है, जब तक आपके पास ये वीडियो पहुंचे दो से तीन चार दिन बाद, तो जो अभी आप काम देख रहे हो काम ज़्यादा हो जाएगा तब तक। तो चलते हैं ऊपर और आपको यूनिट दिखाते हैं। एमिटीज़ की बात करें तो सारी एमिटीज़ यहाँ मिलेगी। क्लब हाउस हो गया, स्विमिंग पूल हो गया, कार पार्किंग होगी, एवरीथिंग। तो ज़्यादा डिटेल्स के लिए आप कॉल कर सकते हो और बाकी हम बताते हैं आपको साथ साथ में। तो चलते हैं ऊपर एक बार। सो, अभी आप देख सकते हो कॉरिडोर, काफी स्पेशियस कॉरिडोर मिल जाता है आपको। और यहाँ पे तीन फ्लैट मिलते हैं एक फ्लोर पे, और तीन ही यहाँ पे लिफ्ट है और एक स्टेयर्स है। एक जो हमारा सैंपल फ्लैट है वो मैं थोड़ा सा दिखाना चाहूंगा, थोड़ा सा पीछे हो। एक जो सैंपल हमारा एग्जैक्टली इस साइड आ जाता है, राइट हैंड साइड पे। लेफ्ट में एक यूनिट है हमारी, और एक बिल्कुल जस्ट हमारे सामने जो मैं आपको बता रहा था, जो दूसरी यूनिट है three B H K with three washroom और साथ में जो मंदिर स्पेस कह सकते हो या स्टडी स्पेस कह सकते हो वो आपको मिल जाता है। और तीन लिफ्ट है, एक दो तीन और इस तरफ स्टेयरकेस। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ सैंपल फ्लैट को, मेरे साथ आ जाओ साथ साथ में। तो जो ये स्पेस देख रहे हो इसको आप अपने अकॉर्डिंग यूटिलाइज कर सकते हो, जितना आपको डेकोरेट करना है वो आप अपने अकॉर्डिंग डेकोरेट कर सकते हो। बाकी किसी और डिटेल्स के लिए द्वारका एक्सप्रेसवे पे कोई प्रॉपर्टी सर्च करे तो, तो एक बार जरूर हमसे कनेक्ट करें, या दिल्ली में भी हमारा हमारा वर्क है, गुड़गांव में भी हम डील कर रहे हैं, तो दिल्ली टू गुड़गांव हमारी अपडेट्स आपको मिलती रहेगी हमारे चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो एंट्री करते ही आप पहले यहाँ देख सकते हो कितना स्पेशियस आपको लिविंग मिलता है। लिविंग की बात करूँ तो यहाँ पे जस्ट छोटा सा सोफा लगाया हुआ है बिल्डर ने, बट यहाँ अपने अकॉर्डिंग एडजस्टमेंट कर सकते हो। कम से कम around twelve to fifteen people की यहाँ पे सीटिंग इजीली कर सकते हो। साथ में इस तरफ स्पेस मिल जाता है बालकनी का, ये पोडियम यूनिट है। इस तरफ स्विमिंग पूल बनेगा अभी, इस तरफ स्विमिंग पूल बनेगा, अभी बना नहीं है तो अभी थोड़ा सा ऐसे ही देख सकते हो। इस तरफ स्विमिंग पूल बनेगा, पोडियम यूनिट है और बालकनी है, प्रॉपर वेंटिलेटेड अपार्टमेंट रहेगा ये। साथ ही अपने अकॉर्डिंग एडजस्टमेंट करवाना चाहते हो इस तरफ टीवी पैनल आ जाएगा। सोफे की प्लेसमेंट एल टाइप या यू शेप में आप सोफा प्लेस कर सकते हो। साथ ही अगर मैं डाइनिंग की बात करूँ तो किचन के जस्ट सामने आपको डाइनिंग का स्पेस मिल जाता है। जो ये स्पेस है आप डाइनिंग का स्पेस बना सकते हो। और साथ में किचन थोड़ा सा दिखाना चाहूंगा मैं आपको। किचन में यहाँ टाइलिंग से वर्क करवा रखा है, मॉडुलर किचन दे रखी है यहाँ पे, ये फुली मॉडुलर किचन रहेगी। और किचन से भी यहाँ पे आपको बालकनी का स्पेस मिल जाता है। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे यूटिलाइज कर सकते हो इस बालकनी को। यहाँ पे सपोज आपको वॉशिंग का स्पेस बनाना है तो वॉशिंग का स्पेस बना सकते हैं यहाँ पे। यहाँ पे एक काउंटर टेबल दे दी है, सपोज कुछ रखना है कुछ खाना है तो आप यहाँ रख के खा सकते हो। मतलब स्पेस काफी अच्छा है, चाहे इसको आप आ, कवर करवाना चाहते हो तो कवर भी करवा सकते हो, वो आपके अकॉर्डिंग है। तो थोड़ा सा मैं आपको लेआउट समझाना चाहूंगा। तो एंट्री करते हैं, आपने लिविंग देख लिया था, तो जो फर्स्ट बेडरूम है हमारा इस तरफ आ जाएगा विद गेस्ट वॉशरूम इस साइड आ जाता है। थोड़ा सा मैं गेस्ट वॉशरूम दिखाना चाहूंगा। उससे पहले जो ये स्पेस है यहाँ पे वार्डरोब बना रखी है, आप अपने अकॉर्डिंग यूटिलाइज कर सकते हो इस स्पेस को। वॉशरूम डिसेंट साइज में मिलता है आपको, मतलब देखा जाए तो काफी अच्छा साइज मिल जाता है यहाँ पे वॉशरूम का। फिटिंग सारी ब्रांडेड है यहाँ पे। फर्स्ट बेडरूम है, किंग साइज का बेड इजीली प्लेस कर सकते हो, वुडन फ्लोरिंग मिल जाती है आपको। साथ ही वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे विंडो है और बालकनी भी रहेगी। ऊपर की जो यूनिट मिलेगी आपको बालकनी है, उसमें यूनिट ज्यादा नहीं, सत्तर अस्सी यूनिट्स ही हैं, जिसमें से ऑलरेडी कुछ सोल्ड आउट हो चुकी हैं।
बाकी अगर मैं इस लोकेशन की बात करूं तो बेनिफिट्स की, यहाँ पे सिग्नेचर का प्रोजेक्ट था, बी पी टी पी का प्रोजेक्ट था, navraj अपना न्यू प्रोजेक्ट लेके आ रहे हैं यहाँ पे लग्जरी में, जिसकी costing three point ten C R से स्टार्टिंग है। तो आप समझ सकते हो ये सेक्टर कितना ग्रोइंग सेक्टर है। आई जी आई एयरपोर्ट कनेक्ट कर सकते हो hardly twenty five to thirty minutes. और जो मैं लोकेशन की बात करूँ, स्कूल्स हो गए, हॉस्पिटल्स हो गए, तो सब कुछ आपको नियर बाय मिल जाएंगे। होंडा चौक कनेक्ट कर सकते हो पंद्रह मिनट में हार्डली। तो सेकंड बेडरूम दिखाता हूँ मैं आपको। सेकंड बेडरूम भी देखो, यहाँ पे थोड़ा सा बिल्डर ने आपको बताया हुआ है किस तरह से आप बेड लगाओ। बेड बेड के बिल्कुल एडजेसेंट आपको टी वी पैनल और साथ ही आपको बालकनी मिल जाएगी। इस तरफ बालकनी आती है, ये पूल फेसिंग यूनिट है। साथ ही उस साइड भी स्पेस मिल जाता है, सेम वुडन फ्लोरिंग इस साइड मिल जाएगी। वार्डरोब के लिए स्पेस दिया हुआ है यहाँ पे आपको, इस तरफ वार्डरोब के लिए स्पेस दिया हुआ है। साथ ही अगर मैं वॉशरूम की बात करूँ तो वॉशरूम भी काफी डिसेंट साइज में मिल जाता है आपको। विंडो दी हुई है यहाँ पे वॉशरूम में भी वेंटिलेशन के लिए, मतलब टाइल्स का प्रॉपर वर्क किया हुआ है, काफी ज्यादा ध्यान रखा हुआ है यहाँ पे कि सारी चीजें आपको कस्टमाइजेशन का भी ऑप्शन मिल जाता है साथ में। थर्ड बेडरूम है, ये मास्टर बेडरूम रहेगा, किंग साइज का बेड है, वुडन फ्लोरिंग है, साथ में पोडियम यूनिट है, तो बालकनी आपको ऊपर वाली यूनिट पे मिलेगी। ये पोडियम यूनिट है, ऑलमोस्ट सोल्ड आउट है। तो बेडरूम का साइज जो यहाँ पे मिलता है आपको काफी डिसेंट और अच्छे साइज में मिल जाता है आपको इस तरफ। साथ ही अगर मैं वॉशरूम की बात करूं, वॉशरूम की तरफ चलने से पहले जो यहाँ स्पेस देख रहे हो ये आपको मिल जाता है, काफी अच्छा साइज मिल जाता है। यहाँ पे आप वार्डरोब बनवा सकते हो आप अपने अकॉर्डिंग, ये तो यहाँ पे बनाई हुई है, साथ में मिरर वगैरह लगाया हुआ है इस साइड पे, तो आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्टमेंट करवा सकते हो। वॉशरूम सेम डिसेंट साइज में आपको मिल जाता है। कॉस्टिंग मैं आपको बता चुका हूँ वन पॉइंट टू सेवन है, one point two three onward आ जाता है। तो ऑल इंक्लूसिव की बात करें वन पॉइंट टू सेवन है। कुछ जो डिस्काउंट होते हैं वो हमारे एंड पे आप ले सकते हो। जितनी भी डील्स होंगी हमारे ऑफिस में हो जाएंगी, क्योंकि बिल्डर हमारा नोन है, सारी यूनिट्स हमारे पास है, कहीं आपको इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है। जो डिस्काउंटेशन हो गया, अगर दिल्ली के आप दिल्ली में रह रहे हो सपोज, तो अगर आपको डील करनी है तो हमारा ऑफिस दिल्ली में भी है द्वारका मोड़ पे, तो उसका जो एड्रेस है वो नीचे आपको मिल जाएगा। ज़्यादा डिटेल्स के लिए आप हमें कॉल भी कर सकते हो, चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हो, आपका चैनल है। सारी अपडेट्स आपको दिल्ली टू गुड़गांव यही मिलेगी, तो इंतजार मत करना, कॉल करना। लिमिटेड यूनिट्स है, इस प्राइस रेंज में कुछ भी नहीं है। वन पॉइंट टू थ्री ऑनवर्ड्स आ रही है, हो सकता है जब आप बैठो वन पॉइंट ट्वेंटी के आसपास पड़े, या जो भी नेगोशिएशन होगी यार ऑन टेबल हो जाएगी हमारे से। तो इंतजार नहीं करना है, कॉल करना है और इस प्रॉपर्टी को एक बार जरूर विजिट करना है। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।